में शामिल हुए हैं विधायक mukesh bhakar, ramniwas gawriya. mukesh bhakar हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात कर लेते हैं। मुकेश जी, फीडबैक चल रहा है और लगातार जो विधायकों से राय जानी जा रही है कि कैसे आप जीत सकते हैं, क्यों आपको टिकट दी जाए, कैसा कांग्रेस का माहौल है, तो ये जो पूरा फीडबैक है ये किस तरह का है? लगता है एक सकारात्मक माहौल चल रहा है, पूरा जो कार्यक्रम चल रहा
तो कांग्रेस पार्टी पुनः जीत कर आएगी।
देखिए, जो हर बार चुनाव में कांग्रेस पार्टी की एक परंपरा, एक जो रणनीति के तहत ये स्क्रीनिंग का गठन होना, पीईसी का गठन होना और साथ ही जो सीईसी है उसमें टिकटों को लेकर राय मशवरा होना, ये एक हमेशा की तरह एक सतत एक कार्यक्रमों के तहत ही एक है।
लेकिन आपको विश्वास है कि सर्वे एजेंसियों का जो सर्वे है उसके आधार पर टिकटों का वितरण हो, चयन हो, वो ठीक ढंग से हो सकेगा? ये परंपरा रहती है, चुनावी सर्वे भी होते हैं, एजेंसियां भी आती है, उनमें चैनल वाले भी बताते हैं, और जिस तरह से हम सब लोग गाँव में भी आपस में चर्चा होती है और आने वाले 3 महीने बाद जब चुनाव है तो अभी आज ग्रामीण क्षेत्र में, कस्बों में, मोहल्लों में चुनाव को लेकर हर प्रकार की चर्चा होती है, चौपाल में चर्चा होती है, तो ये चुनावी माहौल इसमें हर प्रकार की बात आप लोगों के पास भी आएगी, हम सब लोगों के पास भी आएगी।
और मैं समझता हूं कि जिस तरह से जो स्क्रीनिंग के टाइम पे घोषित हो जाना, इतने समय से पहले कांग्रेस में कभी स्क्रीनिंग का गठन हुआ नहीं, और जो मेंबर्स हैं वो आके यहाँ राजस्थान में एक एक आदमी से फीडबैक लेना, नहीं तो जो एमएलएज हैं, कैंडिडेट हैं, उनको जाके दिल्ली में हम सब लोगों को देना पड़ता था।
कई चीजें हैं जो लोग खुश भी होंगे, कई नाराज भी होंगे, लेकिन कांग्रेस पार्टी एक बड़ा परिवार है, सब लोग मिलजुल कर और एक जगह बैठकर, एक दायरे पर बैठकर स्क्रीनिंग कमेटी ने चर्चा की है आपके क्षेत्र को लेकर, इस तरह के समीकरण है, सरकार की योजनाओं का कैसा प्रभाव है, ये तमाम बातें, और क्या दोबारा आप यहाँ जीत कर आ सकते हैं, ये रिपोर्ट्स के आधार पर होगा।
तो एक अच्छी पहल कांग्रेस पार्टी, कांग्रेस नेतृत्व ने की है और मैं समझता हूं कि इससे न केवल समय पर टिकटों का बंटवारा, जबकि एक सही सर्वे, सही रिपोर्ट ग्राउंड की स्क्रीनिंग मेंबर्स को, जो कमेटी के मेंबर्स हैं उनको मिलेगी, सीईसी में ये जाएगी, तो एक अच्छा रिजल्ट इस प्रक्रिया का आने वाला है।
लेकिन आपसे जो फीडबैक लिया आपने किस तरह समीकरण भी किए वहाँ?
है। एक अच्छी प्रक्रिया जी, खासकर नागौर जिले के जो विधायक है या प्रत्याशी, उनसे चर्चा हुई है। चुनौतीपूर्ण रहा है नागौर हमेशा और हर कोई चाहता है कि नागौर जीते तो उसका पूरा संदेश पूरे प्रदेश में जाता है। इस बार क्या लगता है, पहली बात तो आपको खुद को कितना भरोसा है टिकट फिर से मिले, और मिलती है तो जीत का किस तरह का आपने एक समीकरण बताया होगा गोगोई साहब को?
देखिए, पिछली बार भी जब नागौर जिले में 2018 में 6 विधायक जीतकर हम लोग आए हैं और हम सब लोग लगभग नौजवानों का और एक तरह से देखा जाए तो नागौर राजनीति गढ़ रहा है, राजनीति का एक संदेश, सियासी संदेश नागौर से जाता है और निश्चित तौर पर हम सब लोग मिलकर आज यहाँ सब लोग आए हैं। स्क्रीनिंग कमेटी में भी हमारी बात हुई है, कांग्रेस पार्टी को किस तरह मजबूत करना है, हम सब लोगों को एकजुट होकर किस तरह से चुनाव में जाना है और जो कांग्रेस पार्टी की रीति नीति रही है या जो शासन का जो कार्यकाल रहा है उसको लेकर हम लोगों को जनता के बीच जाना है। और मैं आप सब लोगों को बताना चाहूँगा कि नागौर से हमेशा से ही राजनीति गढ़ रहा है और इस बार भी कांग्रेस पार्टी की तमाम वो सीटें जीत कर आएगी और निश्चित तौर पर नागौर राजस्थान में सिरमौर रहेगा।
बीजेपी की तरफ से तो कमान खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संभाल रखी है, तो ऐसे में क्या लगता है कि नागौर फिर रिपीट कर पाएंगे या जिस तरह का अब माहौल जो हो रहा है उसमें किस तरह कांग्रेस के पास विकल्प बचे हैं?
देखिए, जनता सब जानती है आज ये नौबत क्यों आई कि देश के प्रधानमंत्री जी को एक स्टेट के इलेक्शन में आकर अपना मोर्चा संभालना पड़ रहा है, तो ये कहीं ना कहीं जनता में ये संदेश है कि भारतीय जनता पार्टी का जो केंद्र का शासन रहा, जिसमें जो वायदे किए गए, जो बातें की गई, वो सब बेमानी रही और निश्चित तौर पर कांग्रेस पार्टी ने हमेशा सब लोगों को साथ लेकर चलने का काम किया। इसी का परिणाम है कि आज खुद मोदी जी को यहाँ मोर्चा संभालना पड़ रहा है और बीजेपी यहाँ 10 धड़ों में बटी हुई दिख रही है। ये पब्लिक में भी, धरातल पर भी ये संदेश है। तो कांग्रेस पार्टी में ये मैसेज है कि आज हम सब लोग एकजुट होकर चुनाव लड़ने जा रहे हैं।
बीजेपी आपने कहा धड़ों में बटी हुई है, कांग्रेस जो धड़ों में थी वो एक हो गई है पूरी तरह से।
बिल्कुल, कांग्रेस पार्टी हमेशा से एक रही है और हमारा जो आपस का कोई बात होती है, हम पार्टी प्लेटफॉर्म पे हम लोग बात करते हैं और हमारे यहाँ हाईकमान के द्वारा जो भी निर्णय लिए जाते हैं उनको हम सब लोग स्वीकार्य होते हैं, सर्वमान्य होते हैं और उन्हीं के आधार पे हम लोग कांग्रेस पार्टी चलती है।
हरीश मीणा आए थे इस मीटिंग में, कह के गए थे sachin pilot बड़ा फैक्टर है, वो अभी भी मुख्यमंत्री के दावेदार है।
देखिए, ये सब आलाकमान को तय करना है। अभी हम सब लोगों का फोकस है कि 2023 का चुनाव और 2024 का चुनाव कांग्रेस पार्टी के।